सब्सक्राइब एंड प्रेद बेल एकोन अल नोटिविकेशन थैंक यू अगर हम बात करें दुसरे अपड़ीट की दोस्तों ओपो की तरफ से खबर आ रहे हैं यह कमाल का पेटेंट है आप देख सकते हैं दिखने में ऐसा होगा दूस्तों ओपो के स्मार्टपोन में साइड पपप सेल्पी क्यामरा आपको साइड फिंगर पेंट मतलब आपको साइ अगर हम बात करें दूस्तों ऑननर की सटों तरफ से खबर आ दिये तो समं नियुक्त लोग एक्सिवार लिए तो बहुत लोग एक्साइडेर थे आप थे माई थे बहुत लोग ना इसके लिए एक्साइडेर थे ओनर 9x के लिए और फाइनली इसकी इंडिया की लॉंच डेट निकल कर आचुके कनफार्म हो चीकिए लॉंच डेट बता जा रहे कि 14 जनुरी इसी माईने में 14 तारीक 6GB, 64GB, 6GB, 128GB और किरें 810 प्रोसेसर होगा तो देखेंगे इसनों क्या कमाल करें देता है 14 तारीको ओनर 9x को लेके दोस्तों अगर हम बात किरें दुसरे अपडेट की दोस्तों शौमी के तरब से खबर आ रहे है दोस्तों बताए ज़रे कि Redmi का लैप्टॉप आने वाल है Redmi book बोलके Redmi का एक लैप्टॉप आने वाल है तो देखेंगे सो इसकी बाकी यह स्पेस्टिकिशन और कप लांच होता है और इसका प्राइज कितना होगा कुछ भी लिग होकर आया नहीं लिग होकर आएगा तो मैं आपको टेग्निस में ज़रूर अपडेट कर दूँगा इसका Galaxy Note 10 Lite और Samsung Galaxy S10 Lite बता जारा कि इसी January के end तक यह launch हो सकते हैं सब कुछछ आएँपर बता जारारा ह। क्या आप इसके लिए X7 है क्या सो Samsung Galaxy S10 Lite के लिए X7 है क्या Samsung Galaxy Note 10 Lite के लिए X7 है और कमाल की बात तो Note 10 Lite में S Pen मिल रही है यह तो कमाल की बात है सो और सो मता जारे कि Samsung Galaxy S10 Lite में Snapdragon 855 होगा और Note 10 Lite में Samsung का Exynos 9810 प्रोसेसर होगा और दोनों में 4500 मेंच की बैटरी है फार्ट चार रह रह रहा है और देखिंगे सो क्या कमाल दामाल करता है इसी मंद के एंड तक ही इंडिया में लॉंच हो जाएंगे देखिंगे इसकी exact लॉंच डेट कितनी होती है मतलब लॉंच डेट निकल कर आईगी न मां आपको टेकनिज में ज़रूर अपडेट कर दूँगा आपको डेली की टेकनिज देखना है मां आपको डेली की इंटरेस्टिंग निउस है न आपको देते रहता हूं तोस्तों अगर हम बात करें दुसरे अपडेट की उसम बताए जारे है कि इंडिया में जाएंगे और बता जारा किस तो उसके प्राइस है ना 30,000 से ज़्यादा होंगे 30,000 के उपर होंगे ऐसा कोछ यहां पर बता जारा तो 5G के स्मार्टफोन आए तो प्राइस हो थोड़ा ज़्यादा हो गई और ब्राइंड भी क्या है सामसेंग और ब्राइस है वनप्लस तो बजट देता रहा तो उसके साथ रयल में भी है शायद रयल में तो बजट देता है लेकिन रयल में क्या करेगा पता ने 2000 के Realme भी आना 30,000 के उपर ही देगा Faiji के स्मार्टफोन को और Xiaomi भी है सब ब्रैंड्स हैना 30,000 के उपर ही देगे Faiji के स्मार्टफोन को दोस्तों क्या Faiji के स्मार्टफोन के लिए excited हैं कि excited हैं तो मुझे नीचे कमिने दो लिख कर बताई दिना दोस्तों आज के टेकनी जहें पर कतुमिती उम्मीद है आपको पसंद दिया होगा मिलते हैं आप से कवरने ओडियो में तब तक के लिए Take Care